sankshipt mahabharat के वन पर्व में जटासुर वध। देवयोग से एक समय धर्मराज के पास एक राक्षस आया और मैं समस्त शास्त्रवेताओं में श्रेष्ठ और मंत्र विद्या में कुशल ब्राह्मण हूं, ऐसा कहकर वह श्रद्धा पांडवों के धनुष और तरकस तथा द्रौपदी को उड़ा ले जाने की ताक में उन्हीं के पास रहने लगा। उस दुष्ट का नाम था जटासुर। राजन, एक समय भीमसेन वन में गए हुए थे तथा लोमशादी महर्षिगण स्नान करने चले गए थे। उस समय जटासुर भयानक रूप धारण करके तीनों पांडवों, द्रौपदी और सारे शस्त्रों को उठाकर ले चला। उनमें से सहदेव किसी प्रकार प्रक्रम करके छूट गए और उस राक्षस से अपनी कोशकी नाम की तलवार छीनकर जिस ओर भीमसेन गए थे उस ओर आवाज लगाने लगे। फिर जिस राक्षस को हरे लिए जाता था, जिन्हें राक्षस हरे लिए जाता था, उन धर्मात्मा युधिष्ठिर ने उनसे कहा, रे मूर्ख, तो इस प्रकार चोरी करने से तो तेरे धर्म का नाश होता है, तो इसका कुछ भी विचार नहीं करता। तुझे सब प्रकार धर्म का विचार करके ही काम करना चाहिए। प्रमाणिक पुरुषों को गुरु, ब्राह्मण, मित्र और विश्वास करने वालों से तथा जिनका अन्न खाया हो और जिन्होंने आश्रय दिया हो, उनसे द्रोह नहीं करना चाहिए। तो हमारे यहाँ बड़े सम्मान से सुखपूर्वक रहा है। अरे दुर्बुद्धि, हमारा अन्न खाकर तू हमें ही कैसे हरना चाहता है? इस प्रकार तो तेरा आचार, आयु और बुद्धि सभी निष्फल हो गए। आप वृथा मरना चाहता है। आओ राक्षस, आज तूने इस मानवी का स्पर्श क्या किया है? मानो घड़े में रखे हुए विष को हिला कर पिया है। ऐसा कहकर युधिष्ठिर उनके लिए भारी हो गए। उनके भार से दबकर उनकी गति उतनी तेज नहीं रही। तब धर्मराज ने नकुल और द्रौपदी से कहा, तुम इस मूढ़ राक्षस से डरो मत, मैंने इसकी गति को कुंठित कर दिया है। यहां से थोड़ी ही दूर महाबाहु भीमसेन होगा, बस अब आता ही होगा, फिर इस राक्षस का कहीं नाम निशान भी नहीं रहेगा। तदनंतर उस मूढ़ बुद्धि राक्षस को देखकर सहदेव ने धर्मराज युधिष्ठिर से कहा, राजन, ये देश और काल ऐसा है कि हम इसमें युद्ध करें। यदि इस युद्ध में इसे मार डालें तो विजय पावेंगे, और यदि हम ही हार मारे गए तो सदगति प्राप्त करेंगे। फिर उन्होंने राक्षस को ललकारते हुए कहा, ओ राक्षस, जड़ा खरा रहे तो या तो मुझे मारकर द्रौपदी को ले जाना, नहीं तो अभी मेरे हाथ से मारा जाकर यहां शयन करेगा। माद्री कुमार सहदेव ऐसा कह ही रहे थे कि अकस्मात वज्रधारी इंद्र के समान गदाधारी भीमसेन दिखाई दिए। उन्होंने देखा कि राक्षस उनके भाइयों और द्रौपदी को लिए जाता है। यह देखकर वे क्रोध से भर गए और उस राक्षस से बोले, रे पापी, मैंने तो तुझे पहले ही शस्त्रों की परीक्षा करते समय पहचान लिया था, किंतु तू हमारे यहाँ ब्राह्मण वेश में रहता था, इसलिए मैं तुझे कैसे मारता? ये राक्षस है, ऐसा जान लिया जाए तो अभी बिना अपराध के मारना उचित नहीं है, और जो बिना अपराध के मारता है वह नरक में जाता है। मालूम होता है आज तेरी मौत आ गई है, इसी से तुझे ऐसी कुबत्ती उपजी है। अवश्य अद्भुत कर्मा काल ने ही तुझे कृष्णा को हरण करने की बात सुझाई है। अब तो जहां जाना चाहता है वहां नहीं जा सकता, बल्कि तुझे बक और हिडम्ब के रास्ते से जाना होगा। भीमसेन के ऐसा कहने पर काल की प्रेरणा से वह राक्षस डर गया और उन सबको छोड़कर वह युद्ध करने के लिए तैयार हो गया। क्रोध से उसके होठ कांपने लगे और उसने भीमसेन से कहा, अरे पापी, तूने जिन जिन राक्षसों को युद्ध में मारा है उनके नाम मैंने सुने हैं। आज तेरे ही खून से मैं उनका तर्पण करूंगा। फिर उन दोनों में बड़ा भयंकर बाहु युद्ध होने लगा। तब दोनों माद्री कुमार भी क्रोध में भरकर उस पर टूट पड़े, परंतु भीमसेन ने हंसकर उन्हें रोक दिया और कहा कि मैं अकेला ही इसके लिए बहुत हूं, तुम अलग रहकर हमारा युद्ध देखो। बस अब वे दोनों वीर आपस में होड़ पद कर बाहु युद्ध करने लगे। जैसे देव और दानव एक दूसरे की वृद्धि सहन न होने से भिड़ जाते हैं, उसी प्रकार भीमसेन और जटासुर भी एक दूसरे पर चोटें करने लगे। जिस प्रकार पहले स्त्री की इच्छा से बाली और सुग्रीव का संग्राम हुआ था, उसी प्रकार उन दोनों का भी वृक्ष युद्ध होने लगा, जिससे वहां के अनेकों वृक्ष उजड़ गए। फिर उन्होंने वज्र के समान वेगशाली शिलाओं से लड़ना आरंभ किया। अंत में वे आपस में एक दूसरे पर घुसों की वर्षा करने लगे। इसी समय भीमसेन ने जटासुर की गर्दन पर बड़े वेग से मुक्का मारा। उससे वह राक्षस बहुत ढीला पड़ गया। उसे थका हुआ देख भीमसेन ने पृथ्वी पर दे मारा और उसके सारे अंग चूर चूर कर दिए। फिर कोयनी की चोट से उसका सिर धड़ से अलग कर दिया। इस प्रकार उस राक्षस का वध करके भीमसेन युधिष्ठिर के पास आए। उस समय मरुदगण जैसे इंद्र की स्तुति करते हैं, उसी प्रकार ब्राह्मण लोग भीमसेन की प्रशंसा करने लगे। पांडवों का वृषपर्वा और अरिष्टसेन के आश्रम पर जाना।
वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय जटासुर के मारे जाने पर महाराज युधिष्ठिर फिर श्री नारायण के आश्रम में आकर रहने लगे। इस समय उन्हें अपने भाई अर्जुन का स्मरण हो आया। वे द्रौपदी के सहित सब भाइयों को बुलाकर कहने लगे, अर्जुन ने मुझसे कहा था कि मैं पांच वर्ष तक स्वर्ग में अस्त्र विद्या सीखने के बाद यहाँ मृत्यु लोक में लौट आऊंगा। इसलिए जिस समय अर्जुन अस्त्र विद्या सीख कर यहाँ आवे, उस समय हम लोगों को उनसे मिलने के लिए तैयार रहना चाहिए। इस प्रकार बातचीत करते हुए उन्होंने ब्राह्मण और भाइयों के साथ आगे के लिए प्रस्थान किया। वे कहीं तो पैदल चलते थे और कहीं राक्षस लोग उन्हें कंधे पर बिठा कर ले चलते थे। इस प्रकार रास्ते में कैलाश पर्वत, मैनाक पर्वत और गंधमादन की तलेटी को, श्वेतगिरी को तथा ऊपर ऊपर के पहाड़ों की अनेक निर्मल नदियों को देखते हुए सातवें दिन हिमालय के पवित्र पृष्ठ पर पहुंचे। वहां उन्होंने राजऋषि वृषपर्वा का पवित्र आश्रम देखा। वह अनेकों प्रकार के पुष्पित वृक्षों से शोभित था। पांडवों ने उस आश्रम में पहुंचकर परम धार्मिक राजऋषि वृषपर्वा को प्रणाम किया। राजऋषि ने पुत्रों के समान उनका अभिनंदन किया और उनसे सत्कृत होकर पांडवों ने वहां सात रात निवास किया। आठवें दिन उन्होंने जगत प्रसिद्ध वृषपर्वा जी से आगे जाने की इच्छा प्रकट की। उनके पास जो सामान बच रहा था वह उन्होंने उन्हीं को दे दिया तथा अपने यज्ञ पात्र, रत्न और आभूषण भी उन्हीं के आश्रम में छोड़ दिए। राजऋषि विश्वकर्मा भूत और भविष्य के ज्ञाता तथा समस्त धर्मों के मर्मज्ञ थे। उन्होंने चलते समय पांडवों को पुत्रों की तरह उपदेश दिया। फिर उनकी आज्ञा लेकर वे उत्तर दिशा को चले। वहां से सत्य पराक्रमी कुंती नंदन युधिष्ठिर भाइयों के सहित पैदल ही चले। वह प्रांत अनेक प्रकार के मृगों से पूर्ण था। रास्ते में पहाड़ों के ऊपर तरह तरह के वृक्षों के कुंजों में निवास करते हुए उन्होंने चौथे दिन श्वेत पर्वत का पदार्पण किया। श्वेताचल एक बहुत बड़े बादल के समान सफेद सफेद दिखाई देता था। इस पर जल की अधिकता थी तथा मणि, स्वर्ण और चांदी की शिलाएं थी। मार्ग में धौम्य, द्रौपदी, पांडव और महर्षि लोमश साथ साथ ही चलते थे। उनमें से कोई भी थकता नहीं था। इस प्रकार चलते चलते वे माल्यवान पर्वत पर पहुंच गए। उनके ऊपर चढ़कर उन्होंने किमपुरुष, सिद्ध और चारणों से सेवित गंधमादन के दर्शन किए।
उसे देखकर उन्हें हर्ष से रोमांच हो आया। क्रमशः उन वीरों ने मन और नेत्रों को आनंदित करने वाले परम पितृ गंधमादन के वन में प्रवेश किया। उससे महाराज युधिष्ठिर ने भीमसेन से प्रेम पूर्वक कहा, हो, ये गंधमादन जंगल कैसा शोभा संपन्न है। इस मनोहर वन में बड़े दिव्य वृक्ष हैं तथा पत्र पुष्प और फलों से शोभित तरह तरह की लताएं हैं। इधर इस परम पवित्र देव नदी गंगा की ओर तो देखो, इसमें नेको कलहंस क्रीड़ा कर रहे हैं तथा इसके तट पर ऋषि और किन्नर लोग निवास करते हैं। हे कुंती नंदन भीम, तरह तरह के धातु, नदी, किन्नर, मृग, पक्षी, गंधर्व, अप्सरा, मनोरम वन, अनेकों आकारों के सर्प और सैकड़ों शिखरों से शोभित इस पर्वतराज की ओर जरा दृष्टिपात करो। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय इस प्रकार शूरवीर पांडव अपने लक्ष्य स्थान पर पहुंचकर मन में बड़े ही आनंदित हुए। उस पर्वतराज को देखते देखते उन्हें तृप्ति नहीं होती थी। फिर उन्होंने फूल फल वाले वृक्षों से शोभित राजऋषि आरिष्ठेन का आश्रम देखा। राजऋषि बड़े ही तपस्वी थे। उनका शीर अत्यंत कृश था। शीर की नसें दिखाई देने लगी थी और वे समस्त धर्मों के पारगामी थे। पांडवों ने उनके पास जाकर यथा योग्य प्रणाम किया। धर्मज्ञ अरिष्टिशैन ने दिव्य दृष्टि से पांडवों को पहचान लिया और उनसे बैठने के लिए कहा। पांडवों के बैठ जाने पर महातपा अरिष्टिशेन ने कौरवों में श्रेष्ठ धर्मराज युधिष्ठिर का सत्कार करके पूछा, राजन, तुम्हारा मन कभी असत्य में तो नहीं जाता? तुम बराबर धर्म में स्थित रहते हो ना? तुम्हारे माता पिता की सेवा में तो कोई अंतर नहीं आता। अपने समस्त गुरुजन, वृद्ध पुरुष और विद्वानों का तो तुम सत्कार करते हो ना? पाप कर्मों में तो कभी तुम्हारा मन नहीं जाता। तुम उपकार का बदला चुकाना और अपकार को भूल जाना तो अच्छी तरह जानते हो ना? और उस ज्ञान का तुम्हें अभिमान तो नहीं होता। तुमसे यथा योग्य मान पाकर साधुजन प्रसन्न रहते हैं ना? वनों में रहते समय ही तुम धर्म का ही अनुवर्तन करते हो ना? तुम्हारे व्यवहार से धौम्य जी को तो कभी कष्ट नहीं होता। दान, धर्म, तप, शोच, आर्जव और तितिक्षा का आचरण करते हुए तुम अपने बाप दादाओं के शील का अनुसरण करते हो ना? तुम राजऋषियों के द्वारा आचारित मार्ग से चलते हो ना? जब अपने कुल में पुत्र या नाती का जन्म होता है तो पितृलोक में रहने वाले पितर हंसते भी हैं और शोक भी मनाते हैं।
क्योंकि वे सोचते हैं कि पता नहीं हमें इसके कुकर्मों से दुखी भोगना पड़ेगा या इसके शुभ कर्मों से सुख मिलेगा। हे पार्थ, जो पुरुष माता पिता अग्नि, गुरु और आत्मा की पूजा करता है, वह इस लोक और परलोक दोनों ही को जीत लेता है। इस पर महाराज युधिष्ठिर ने कहा, भगवान, आपने यह धर्म के यथार्थ स्वरूप का वर्णन किया है। मैं भी यथाशक्ति अपनी योग्यता के अनुसार इसका विधिवत पालन करता हूँ। आरिश्चयन ने कहा, पूर्णिमा और प्रतिपदा का की संधि में इस पर्वत पर केवल जल या पवन का ही सेवन करने वाले मुनिगण आकाश मार्ग से आते हैं। उस समय यहाँ भेरी, पनव, शंख और मृदंगों का शब्द भी सुनाई देता है। आप लोगों को यहीं बैठे बैठे उसे सुनना चाहिए, वहां जाने का विचार बिल्कुल नहीं करना चाहिए। यहां से आगे तुम्हारे लिए जाना संभव भी नहीं है, क्योंकि अब आगे देवताओं की विहार भूमि है। उसमें मनुष्यों की गति नहीं हो सकती। इस कैलाश के शिखर को लांघकर केवल परम सिद्ध और देव ऋषि गण ही जा सकते हैं। यदि कोई मनुष्य चपलतावश जाने का प्रयत्न करता है तो उससे समस्त परतीय जीव द्वेष करने लगते हैं और राक्षस लोग उसे लोहे की बर्छियों से मारते हैं। पर्व संधियों पर यहाँ नरवाहन कुबेर जी भी बड़े ठाट बाट से आते हैं। इस कैलाश के शिखर पर ही देवता, दानव, सिद्धों और कुबेर का उद्यान है। इस प्रकार पर्व संधियों पर यहाँ सभी प्राणियों की ऐसी ही बहुत सी विचित्र बातें दिखाई दिया करती हैं। अतः जब तक अर्जुन आवे तब तक तुम यहीं निवास करो। अतुलित तेजस्वी मुनिवर अरिष्टिशयन की ये हित कर बात सुनकर पांडव लोग निरंतर उन्हीं की आज्ञा के अनुसार बर्ताव करने लगे। वे हिमालय पर रहकर महर्षि लोमश से तरह तरह के उपदेश सुनते रहते थे। इस प्रकार वहां रहते हुए उनके वनवास का पांचवा वर्ष बीत गया। घटोत्कच तो राक्षस के साथ पहले ही चला गया था। जातिवर वह कह गया था कि आवश्यकता पड़ने पर वह ही उपस्थित हो जाऊंगा। उस आश्रम पर पांडव लोग कई मास तक रहे और उन्होंने अनेकों अद्भुत घटनाएं देखी। एक दिन बहता हुआ वायु ही हिमालय के शिखर से सब प्रकार के सुंदर और सुगंधित पुष्प उड़ा लाया। बंधु बांधवों के सहित पांडवों ने और यशस्विनी द्रौपदी ने वहां वे पचरंगे पुष्प देखे।
भीमसेन के हाथ से यक्ष और राक्षस का वध तथा कुबेर के द्वारा शांति स्थापन। एक दिन भीमसेन उस पर्वत पर आनंद से एकांत में बैठे थे। उस समय द्रौपदी ने उनसे कहा, महाबाहो, यही समस्त राक्षस आपके बाहुबल से पीड़ित होकर इस पर्वत को छोड़कर भाग जाए तो कैसा रही? फिर तो आपके सुहृदों को इस पर्वत का विचित्र पुष्पावली मंडित मंगल में शिखर सब प्रकार के भय और मोह से रहित दिखाई देगा। भीमसेन, मेरे मन में बहुत दिनों से ये बात आ रही है। द्रौपदी की बात सुनकर भीमसेन ने स्वर्ण की पीठ वाला धनुष, तलवार और तरकश उठा लिए और एक हाथ में गदा लेकर वे खटके गंधमादन पर आगे बढ़ने लगे। ये देखकर द्रौपदी का उल्लास उत्तरोत्तर बढ़ने लगा। पवन पुत्र भीमसेन पर ग्लानि, भय, कायरता और मत्सरता का प्रभाव तो किसी समय भी नहीं होता था। उस पर्वत की चोटी पर जाकर वे वहां से कुबेर के महल को देखने लगे। वह स्वर्ण और स्फटिक के भवनों से शोभित था। उसके चारों ओर सोने का प्रकोटा बना हुआ था। उसमें सब प्रकार के रत्न जगमगा रहे थे और तरह तरह के उद्यान उसकी शोभा बढ़ा रहे थे। इस प्रकार राक्षस राज कुबेर के रत्न जड़ित और पुष्पमाला मंडित प्रसाद को देखकर उन्होंने अपने शत्रुओं के रोंगटे खड़े कर देने वाला शंख बजाया तथा अपने धनुष की प्रत्यंचा और तालियों का भीषण शब्द करके सब जीवों को मोहित कर दिया। उस शब्द से यक्ष, राक्षस और गंधर्वों के रोंगटे खड़े हो गए और वे गदा, परिख, तलवार, त्रिशूल, शक्ति और फरसा लेकर भीमसेन की ओर दौड़े। फिर तो उनके साथ भीमसेन का युद्ध होने लगा। भीमसेन ने अपने प्रबल वेग वाले भाले से अनेक उनके चलाए हुए त्रिशूल, शक्ति और फरसे आदि सभी शस्त्रों को काट डाला। उनके हाथों से छूटे हुए आयुधों से कटे हुए यक्ष और राक्षसों के शीर और सिर सब ओर से दिखाई देने लगे। इस प्रकार अंग भंग होने से यक्ष लोग भीमसेन से बहुत डर गए। उनके हाथ से सारे अस्त्र शस्त्र गिर गए और वे भयंकर चीत्कार करने लगे। अंत में प्रचंड धनुर्धर भीमसेन से डरकर वे अपने गदा, त्रिशूल, तलवार, शक्ति और फरसे आदि फेंक कर दक्षिण दिशा को भागे। उधर कुबेर का मित्र मणिमान नाम का एक राक्षस रहता था। उसने यक्ष राक्षसों को भागते देखकर मुस्कुरा कर कहा, अरे तुम अनेकों को अकेले आदमी ने परास्त कर दिया, अब तुम कुबेर के पास जाकर क्या कहोगे? उन सबसे ऐसा कहकर वह राक्षस शक्ति, त्रिशूल और गदा लेकर भीमसेन पर टूट पड़ा। भीमसेन ने भी मदस्त्रावी हाथी के समान उसे अपनी ओर आते देखकर अपने वत्स दंत नामक तीन बाणों से उसकी पसलियों पर प्रहार किया। इससे मणिमान अत्यंत क्रोध में भर गया और उसने अपनी भारी गदा उठाकर भीमसेन के ऊपर छोड़ी, परंतु भीमसेन गदा युद्ध की चालों से खूब दक्ष थे। अतः उन्होंने उसके उस प्रहार को व्यर्थ कर दिया। इसी समय उस राक्षस ने सोने की मूठ वाली एक फौलाद की शक्ति छोड़ी। वह भीषण शक्ति भीमसेन के दाहिने हाथ को घायल करके अग्नि की लपटें निकालती हुई पृथ्वी पर गिर गई। उस शक्ति के लगने से अतुलित पराक्रमी भीमसेन की आंखें क्रोध में घूमने लगी और उन्होंने अपनी स्वर्ण के पत्थर से मड़ी हुई गदा उठा ली। वे आकाश में उछलकर अब गदा को घुमाते हुए उसकी ओर दौड़े और संग्राम भूमि में भयंकर गर्जना करते हुए उसे मणिमान के ऊपर फेंका। वे गदा वायु के समान बड़े वेग से उस राक्षस का संहार करके पृथ्वी पर गिर पड़ी। मणिमान को मरकर पृथ्वी पर गिरते देख जो राक्षस मरने से बचे थे, वे भयंकर आर्तनाद करके पूर्व की ओर भाग गए। इस समय पर्वत की गुफाओं को अनेक प्रकार के शब्दों से गूंजते देखकर अजात शत्रु युधिष्ठिर, नकुल, सहदेव, धौम्य, द्रौपदी, ब्राह्मण और सब सहदगण भीमसेन को न देखकर उदास हो गए। फिर द्रौपदी को अरिष्टसेन मुनि को सौंपकर वे सब वीर अस्त्र शस्त्र लेकर एक साथ पर्वत पर चढ़ने लगे। पहाड़ की चोटी पर पहुंचकर उन्होंने इधर उधर दृष्टि डाली तो देखा कि एक और भीमसेन खड़े और वहीं उनके मारे हुए अनेकों विशाल काय राक्षस पृथ्वी पर पड़े हैं। भीमसेन को देखकर सब भाई उनसे गले मिले और फिर वहीं बैठ के महाराज युधिष्ठिर ने कुबेर के महल और मरे हुए राक्षसों की ओर देखकर भीमसेन से कहा, भैया भीम, तुमने ये पाप साहस या मोहवश किया है। तुम मुनियों का सा जीवन व्यतीत कर रहे हो, इस पर कर व्यर्थ हत्या करना तुम्हें शोभा नहीं देता। देखो, यदि तुम मेरी प्रसन्नता करना चाहते हो तो फिर कभी ऐसा मत करना। इधर भीमसेन के आक्रमण से बचे हुए कुछ राक्षस बड़ी तेजी से दौड़कर कुबेर के पास आए और चीख चीख कर उनसे कहने लगे, यक्षराज, आज संग्राम हुई में एक अकेले मनुष्य ने क्रोधवश नाम के राक्षसों को मार डाला है। वे सब उनकी मार से निसत्त और प्राणहीन हुए पड़े हैं। हम जैसे तैसे उनके हाथ से बचकर आपके पास आए हैं। आपका सखा मणिमान भी मारा जा चुका है। ये सब कांड एक मनुष्य ने ही कर डाला है। अब जो करना चाहिए वो कीजिए। ये समाचार पाकर समस्त यक्ष और राक्षसों के स्वामी कुबेर जी बड़े ही कुपित हुए। उनकी आंखें लाल हो गई। वे बोले, ये सब कैसे हुआ? फिर ये दूसरा अपराध भी भीमसेन का ही सुनकर उन्हें बड़ा क्रोध हुआ और उन्हें आज्ञा दी कि हमारा पर्वत शिखर के समान ऊंचा रथ सजा लाओ। रथ तैयार हो जाने पर राजराजेश्वर महाराज कुबेर उस पर चढ़कर चले। जब वे गंधमादन पर पहुंचे तो यक्ष राक्षस से घिरे हुए प्रिय दर्शन कुबेर जी को देखकर पांडवों को रोमांच हुआ।
तथा महाराज पांडु के धनुष्य बाणधारी महारथी पुत्रों को देखकर कुबेर जी भी बड़े प्रसन्न हुए। वे उनसे देवताओं का एक कार्य कराना चाहते थे, इसलिए उन्हें देखकर वे हृदय में संतुष्ट ही हुए। कुबेर जी के जो सेवक पीछे रह गए थे, वे पक्षियों के समान सीधे ही उस पर्वत पर पहुँच गए और यक्षराज को पांडवों पर प्रसन्न देखकर उनका मन मुटाव भी दूर हो गया। धर्म के रहस्य को जानने वाले युधिष्ठिर, नकुल और सहदेव ने कुबेर को प्रणाम किया और अपने को उनका अपराधी सा माना। अतः वे सब यक्षराज को घेर कर हाथ जोड़कर खड़े हो गए। इसमें भीमसेन के हाथ में पाश, खड़ग और धनुष शोभित थे और वे कुबेर की ओर देख रहे थे। उन्हें देखकर नरवाहन कुबेर जी ने धर्मराज से कहा, पार्थ, आप समस्त प्राणियों का हित करने में तत्पर रहते हैं, ये बात सब जीव जानते हैं, इसलिए आप भाइयों के सहित बेखटके इस पर्वत पर रहिए। देखिए, भीमसेन के ऊपर आप क्रोध मत करें, क्योंकि राक्षस तो अपने काल से ही मरे हैं, आपका भाई तो उसे निमित्त मात्र है। राजन, एक बार कुशस्थली नाम के स्थान में देवताओं की एक मंत्रणा हुई थी, उसमें मुझे भी बुलाया गया था। तब मैं तरह तरह के अस्त्र शस्त्र से सज्जित अत्यंत भयंकर तीन सौ महापदम यक्षों के साथ वहां गया था। मार्ग में मुझे मुनिवर अगस्त्य जी मिले। वे जमुना जी के तट पर बड़ी कठोर तपस्या कर रहे थे। उसमें मेरा मित्र राक्षस राज मणिमान भी मेरे साथ ही था। उसने मूर्खता, अज्ञान और गर्व और मोह के अधीन होकर उनसे ऊपर से उन महर्षि के ऊपर थूक दिया। तब मुनिवर ने कोप करके मुझसे कहा, कुबेर देखो, तुम्हारे इस सखा ने मुझे कुछ ना समझकर मेरा तिरस्कार किया है, इसलिए ये अपनी सेना के सहित केवल एक ही मनुष्य के हाथ से मारा जाएगा। तुम्हें भी अपने इन सेनानियों के कारण दुखी होना पड़ेगा और फिर उस मनुष्य का दर्शन करने पर ही तुम्हारा वह दुख दूर होगा। इस प्रकार महर्षियों में श्रेष्ठ अगस्त्य जी ने मुझे ये शाप दिया था। उस शाप से आज आपके भाई ने मुझे मुक्त किया है। राजन, लौकिक व्यवहार में धैर्य, कुशलता, देश, काल और पराक्रम, इन पाँच साधनों की बड़ी आवश्यकता है। सतयुग में लोग धैर्यवान, अपने अपने कर्म में कुशल और पराक्रमी होते थे। जो क्षत्रिय धैर्यवान, देश काल का ज्ञान रखने वाले और सब प्रकार की धर्म विधि में निपुण होता है, वह बहुत समय तक पृथ्वी का शासन करता है।
जो पुरुष समस्त कर्मों में इस प्रकार वर्तता है, वह संसार में यश प्राप्त करता है और मरने पर सदगति पाता है। किंतु जो क्रोध के आवेश में अपने पतन पर दृष्टि नहीं डालता और जिसके मन बुद्धि पाप में ही रच पच रहे हैं, वह तो केवल पाप का ही अनुसरण करता है तथा कर्मों का विभाग न जानने के कारण वह इस लोक और परलोक में नाश को ही प्राप्त होता है। यह भीमसेन भी धर्म को नहीं जानता, गर्वीला है, इसकी बुद्धि बालकों के समान है। सहन करना तो ये जानता ही नहीं और इसे किसी प्रकार का भय भी नहीं है। इसलिए आप फिर राजऋषि अरिष्ट सेन के आश्रम में जाकर इसे समझाइए। ये कृष्ण पक्ष आप उसी आश्रम में व्यतीत कीजिए। मेरी आज्ञा से अलकापुरी में रहने वाले समस्त यक्ष, गंधर्व, किन्नर और पर्वतवासी आपकी देखभाल रखेंगे। भीमसेन साहस करके यहाँ आ गया है, सो आप समझाकर इसे ऐसा करने से रोक दीजिए। इससे छोटा आपका भाई अर्जुन तो व्यवहार विषय में निपुण है और सब प्रकार की धर्म मर्यादा को भी जानता है। इसी से लोक में जितनी भी स्वर्गीय विभूतियां हैं वे सब उसे प्राप्त हैं। उनके सिवा उसमें दम, दान, बल, बुद्धि, लज्जा, धैर्य और तेज ये सब गुण भी हैं। कुबेर के ये वचन सुनकर पांडव बड़े प्रसन्न हुए। भीमसेन ने भी शक्ति, गदा, खड़ग और धनुष को पीठ पर बांधकर उन्हें प्रणाम किया। शरणागत वत्सल कुबेर जी ने भीमसेन से कहा, तुम शत्रु का मान भंग करने वाले और सहृदयों के सुख की वृद्धि करने वाले हो। फिर धर्मराज से बोले, अब अर्जुन अस्त्र विद्या में निपुण हो गया है। देवराज इंद्र ने भी उसे घर जाने की आज्ञा दे दी है, इसलिए अब वह शीघ्र ही यहाँ आएगा। इस प्रकार उत्तम कर्म करने वाले धर्मराज युधिष्ठिर को उपदेश करके वे अपने स्थान को चले गए। भीमसेन के हाथ से जो राक्षस मारे गए थे उनके शव कुबेर जी की आज्ञा से पहाड़ के नीचे लुढ़का दिए गए। इस प्रकार युद्ध में मारे जाने से उन्हें मतिमान अगस्त्य का जो शाप था उसका भी अंत हो गया। पांडवों ने वह रात बड़े आनंद से कुबेर जी के महल में बिताई। sankshipt mahabharat के वन पर्व में धौम्य का युधिष्ठिर को नाना स्थान दिखलाना और अर्जुन का गंधमादन पर लौट कर आना, अर्जुन की प्रवास कथा, किरात का प्रसंग और लोकपालों से अस्त्र प्राप्त करना, अर्जुन द्वारा स्वर्गलोक में अपनी अस्त्र शिक्षा और युद्ध की तैयारी का कथन।
वैशंपायन जी कहते हैं, शत्रु दमन जन्मे जे सूर्योदय होने पर मुनिवर धौम्य अपने आहनिक कर्म से निवृत्त होकर राजऋषि अरिष्टिसेन के साथ पांडवों की ओर चले। पांडवों ने उन दोनों के चरणों में प्रणाम किया तथा फिर हाथ जोड़कर अन्य सब ब्राह्मणों का भी अभिवादन किया। फिर धौम्य ने धर्मराज का हाथ पकड़कर पूर्व दिशा की ओर संकेत करते हुए कहा, महाराज, ये जो समुद्र पर्यंत पृथ्वी पर फैला हुआ महापर्वत दिखाई दे रहा है, इसका नाम मंदराचल है। देखिए इसकी कैसी शोभा हो रही है। आहा, पर्वतमाला और हरी भरी वनावली से ये दिशा कैसी रमणीय जान पड़ती है। ये दिशा इंद्र और कुबेर का निवास स्थान कही जाती है। सर्वधर्मज्ञ मुनिजन, प्रजाजन, सिद्ध, साध्य और देवता लोग इस दिशा में उदित होते हुए सूर्य का पूजन करते हैं। समस्त प्राणियों के प्रभु परम धर्मज्ञ यमराज इस दक्षिण दिशा में रहते हैं, जो मरने वाले प्राणियों का गंतव्य स्थान है। ये पवित्र और अद्भुत दिखाई देने वाली संयमनीपुरी है। यही प्रेतराज यम का निवास स्थान है। इनका ऐश्वर्य भी बहुत बड़ा चढ़ा है। इधर पश्चिम की ओर जो पर्वत दिखाई देता है उसे अस्ताचल कहते हैं। महाराज वरुण इस पर्वत और महासमुद्र में रहकर प्राणियों की रक्षा करते हैं। ये सामने उत्तर दिशा को आलोकित करता हुआ परम प्रतापी मेरु पर्वत खड़ा हुआ है। इस पर केवल ब्रह्मवेता ही जा सकते हैं। इनके ऊपर ब्रह्मा जी की सभा है और इसी पर वे स्थावर जंगम की रचना करते हुए निवास करते हैं। इसी पर्वत के ऊपर विशिष्ट आदि सप्तऋषियों के उदय अस्त होते रहते हैं। तुम तनिक मेरु पर्वत के इस पर्वत शिखर के दर्शन करो। अनादि निधन श्री नारायण का स्थान इससे भी परे चमक रहा है। वे सर्व तेजों में और परम पित्र है। देवता भी उनका दर्शन नहीं कर सकते। अग्नि और सूर्य उस स्थान को प्रकाशित नहीं कर सकते। वे तो स्वयं अपने प्रकाश से ही प्रकाशित है। उसका दर्शन देवता और दानवों को, को भी दुर्लभ है। उस स्थान पर अचिंत्य मूर्ति श्री हरि विराजते हैं, जो महान तपस्वी और शुभ कर्मों से पवित्र चित्त हो गए हैं। वे अज्ञान और मोह से रहित योग विद्या महात्मा यति जन ही भक्ति के द्वारा उनके पास जा सकते हैं। वहां जाकर वे फिर इस लोक में नहीं आते। राजन, ये परमेश्वर का स्थान ध्रुव, अक्षय और अविनाशी है। तुम इसे प्रणाम करो। देखो, सूर्य, चंद्रमा और समस्त तारागण अपनी अपनी मर्यादा में रहकर श्रद्धा इस पर्वतराज मेरु की ही प्रदक्षिणा करते रहते हैं। इनकी परिक्रमा करते हुए भी नक्षत्रों के सहित चंद्रमा पर्व संधियों का समय आने पर महीनों का विभाग करते हैं तथा महातेजस्वी सूर्य, वर्षा, वायु और ताप रूप सुख के साधनों से प्राणियों का पोषण करते हैं।
हे भारत, भगवान सूर्य समस्त जीवों की आयु और कर्मों का विभाग करके दिन रात कला काष्ठा आदि काल के अवयवों की रचना करते हैं। वैशंपायन जी कहते हैं, राजन, फिर उत्तम व्रतों का पालन करने वाले पांडव लोग उस पर्वत पर ही निवास करने लगे। अर्जुन अस्त्र विद्या सीखने के लिए इंद्र के पास गए थे। वे पाँच वर्ष तक इंद्र के भवन में रहे और उन्होंने देवराज से अग्नि, वरुण, चंद्रमा, वायु, विष्णु, इंद्र, पशुपति, परमेष्टि, ब्रह्मा, प्रजापति, यम, धाता, सविता, त्वष्टा और कुबेर आदि देवताओं के अस्त्र प्राप्त किए। फिर इंद्र ने उन्हें घर जाने की आज्ञा दे दी। तब वे उन्हें प्रणाम करके बड़ी खुशी खुशी गंधमादन पर्वत पर लौट आए। वैशंपायन जी कहते हैं, महावीर अर्जुन इंद्र के रथ में बैठे हुए अकस्मात उस पर्वत पर उतरे। उन्होंने रथ से उतरकर पहले मुनिवर धौम्य के और फिर महाराज युधिष्ठिर और भीमसेन के चरणों में प्रणाम किया। इसके पश्चात नकुल और सहदेव ने उनका अभिवादन किया। फिर कृष्णा से मिलकर और उसे धीरज बधाकर वे विनयपूर्वक बड़े भाई युधिष्ठिर के पास आकर खड़े हो गए। अतुलित प्रभावशाली अर्जुन से मिलकर पांडवों को बड़ा ही हर्ष हुआ तथा अर्जुन को भी उन्हें देखकर अपार आनंद हुआ और वे महाराज युधिष्ठिर की प्रशंसा करने लगे। पांडवों ने इंद्र के रथ के पास जाकर उनकी परिक्रमा की और इंद्र के सारथी मातली का इंद्र के समान ही सत्कार किया और उससे सब प्रकार देवताओं का कुशल क्षेम पूछा। मातली ने भी पिता जैसे पुत्र को उपदेश करता है उसी प्रकार पांडवों को उपदेश करके उनका अभिनंदन किया और फिर उस अमित प्रभावशाली रथ में बैठकर देवराज इंद्र के पास चला गया। मातली के चले जाने पर अर्जुन ने देवराज के दिए हुए अत्यंत सुंदर और बहुमूल्य आभूषण द्रौपदी को दे दिए। फिर सूर्य और अग्नि के समान तेजस्वी पांडव एवं ब्राह्मणों के बीच में बैठकर वे यथावत सब बातें सुनाने लगे। उन्हें बताया कि इस इस प्रकार मैंने इंद्र, वायु और साक्षात श्री महादेव जी से अस्त्र प्राप्त किए हैं तथा मेरे स्वभाव से ही इंद्र समस्त देवता पूर्णता संतुष्ट थे। इस प्रकार शुद्ध कर्म अर्जुन ने संक्षेप में अपने स्वर्ग के प्रवास काल की बहुत सी बातें सुनाई। फिर उस रात को उन्होंने आनंद पूर्वक नकुल और सहदेव के साथ शयन किया। रात्रि बीतने पर प्रातः काल के समय वे भाइयों के सहित धर्मराज के पास गए और उन्हें प्रणाम किया। इसी समय देवराज इंद्र अपने स्वर्ण जड़ित रथ से आकर उस पर्वत पर उतरे।
जब पांडवों ने उन्हें उतरते देखा तो वे उनके पास आए और उनका विधिवत पूजन किया। परम तेजस्वी अर्जुन ने भी देवराज को प्रणाम किया और सेवक के समान उनके पास खड़े हो गए। इस समय उदारचित धर्मराज का हृदय हर्ष से उमड़ रहा था। उनसे देवराज इंद्र ने कहा, पांडुपुत्र, तुम प्रसन्न रहो, तुम ही इस पृथ्वी का शासन करोगे, अब तुम काम्यक वन को लौट जाओ। अर्जुन ने बड़ी सावधानी से मुझसे सब शस्त्र प्राप्त कर लिए हैं, इसने मेरा प्रिय भी किया है, अब इसे त्रिलोकी भी नहीं जीत सकती। कुंती पुत्र युधिष्ठिर से ऐसा कह वे फिर सर को लौट गए। इंद्र के चले जाने पर धर्मराज ने गदगद कंठ होकर अर्जुन से कहा, भैया, तुम्हें इंद्र के दर्शन किस प्रकार हुए? भगवान शंकर से तुम्हारा कैसे समागम हुआ? तुमने किस प्रकार सारी शस्त्र विद्या प्राप्त की और कैसे श्री महादेव जी की आराधना की? भगवान इंद्र कहते थे कि अर्जुन ने मेरा प्रिय किया है, सो तुमने उनका क्या काम किया था? ये सब बातें मैं विस्तार से सुनना चाहता हूं। ये सुनकर अर्जुन ने कहा, महाराज, जिस प्रकार मुझे इंद्र और भगवान शंकर के दर्शन हुए वह सुनिए। आपने मुझे जिस विद्या का उपदेश किया था उसे सीखकर आपकी आज्ञा से मैं तप करने के लिए वन में गया। काम्यक वन से चलकर मैंने भृगुतुंग पर्वत पर जाकर तप करना आरंभ किया, किंतु वहां मैं केवल एक ही रात रहा। इसके पश्चात मैं हिमालय पर जाकर तप करने लगा। मैंने एक महीने तक केवल कंद और फल का आहार किया, दूसरा महीना जल पीकर बिताया, तीसरे महीने निराहार रहा, चौथे महीने में मैं ऊपर को हाथ उठाए खड़ा रहा। ये सब होने पर भी विचित्र बात यह हुई कि मेरे प्राण नहीं छूटे। पांचवें महीने एक दिन बीतने पर एक सुअर इतना इधर उधर घूमता हुआ मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। उसके पीछे पीछे एक किरात वेशधारी पुरुष आया। मैं धनुष्यबाण और तलवार धारण किए हुए था तथा उनके पीछे पीछे कई स्त्रियां चल रही थी। तब मैंने धनुष लेकर उन पर बाण चढ़ाया और उस रोमांचकारी सुअर को भीन दिया। उसी समय उस भील ने भी अपने प्रबल धनुष खींचकर बाण छोड़ा, जिससे कि मेरा मन दहल सा गया। राजन, फिर उसने मुझसे कहा, ये सुअर तो पहले मेरा निशाना बन चुका था, फिर तुमने आखेट के नियम को छोड़कर उस पर वार क्यों किया? अच्छा, तुम सावधान हो जाओ, मैं अपने पहने बाणों से अभी तुम्हारे गर्भ को चूर किए देता हूं। ऐसा कहकर उस विशाल काय भील ने पर्वत के समान निश्चल खड़े हुए मुझको बाणों से आच्छादित कर दिया और मैंने भी भीषण बाण वर्षा करके उसे ढक दिया। उस समय उसके सैकड़ों सहस्त्रों रूप प्रकट होने लगे और मैं उन सभी पर बाण वर्षा करने लगा। फिर वे सारे रूप मुझे एक हुए दिखाई दिए तो मैंने उन्हें भी भिन्न दिया। जब इतनी बाण वर्षा करने पर भी मैं उसे युद्ध में परास्त नहीं कर सका तो मैंने वायव्य अस्त्र छोड़ा।
किंतु वह भी उनका वध नहीं कर सका। इस प्रकार वायव्य अस्त्र को कुंठित हुआ देखकर मुझे बड़ा ही विस्मय हुआ। फिर मैंने बारी बारी से उन पर स्थूनाकर्ण, वारुणास्त्र, शर्वर्शस्त्र, शालभास्त्र और अश्म वर्ष अस्त्र भी छोड़े, किंतु वह भील उन सभी अस्त्रों को निगल गया। उसके ग्रास लिए जाने पर मैंने ब्रह्मास्त्र को आज्ञा दी। उससे निकलते हुए प्रज्वलित बाणों से वह सब ओर से ढक गया, परंतु उस महातेजस्वी भील ने उसे भी एक क्षण में ही शांत कर दिया। उनके व्यर्थ हो जाने पर तो मुझे बड़ा ही भय हुआ। फिर मैंने धनुष और अपने दोनों अक्षय तरकस लेकर उन पर प्रहार किया, फिर मैं उन्हें भी निगल गया। इस प्रकार जब सभी अस्त्र नष्ट हो गए और मेरे सभी आयुधों को वो निगल गया तो मेरा और उसका बाहु युद्ध होने लगा। मैं मुक्का मुक्की और हाथापाई करने पर भी उस पुरुष की बराबरी नहीं कर सका और अचेत होकर पृथ्वी पर गिर गया। फिर मेरे देखते देखते वह हंसकर उन स्त्रियों के सहित वहीं अंतर ध्यान हो गया और इससे मैं भुचक्का सा रह गया। ये सब लीला करके वे देवाधिदेव महादेव उस किरात वेश को छोड़कर अपने दिव्य रूप में प्रकट हो गए। उनके कंठ में सर पड़े हुए थे, हाथ में पिनाक धनुष था और साथ में देवी पार्वती थी। मैं पूर्ववत ही युद्ध के लिए तैयार खड़ा था, किंतु उन्होंने मेरे सम्मुख आकर कहा कि मैं तुम पर प्रसन्न हूं। ये कहकर उन्होंने मेरे छीने हुए धनुष और अक्षय बाणों को और तरकश लुटा दिए और कहा, है वीर, इन्हें धारण कर लो, मैं तुम पर प्रसन्न हूं, बताओ तुम्हारा क्या काम करूं, तुम्हारे में मन में जो बात हो वो कह दो। अमरत्व को छोड़कर और तुम्हारी सब कामना मैं पूर्ण कर दूंगा। मेरे मन में अस्त्र ही समाये हुए थे, इसलिए मैंने हाथ जोड़कर उन्हें मन से प्रणाम करते कहा, भगवान यदि आप प्रसन्न हैं तो मुझे तो देवताओं के दिव्य अस्त्रों को पाने और उनका प्रयोग जानने की ही इच्छा है, यही मेरा अभिष्ट वर है। तब भगवान त्रिलोचन ने कहा, अच्छा, मैं तुम्हें ये वर देता हूं कि अब शीघ्र ही तुम्हें मेरा पाशुपत अस्त्र प्राप्त होगा। ऐसा कहकर उन्होंने अपना महान पाशुपत अस्त्र मुझे दे दिया और फिर कहा, तुम इस अस्त्र का मनुष्यों पर कभी प्रयोग नहीं करना, क्योंकि यदि इसे अल्पवीर प्राणियों पर छोड़ा जाएगा तो यह त्रिलोकी को भस्म कर देगा। अतः जब तुम्हें अत्यंत पीड़ा हो तभी इसका प्रयोग करना, अथवा जब शत्रु के छोड़े हुए अस्त्रों को रोकना हो तब इसका प्रयोग करना। इस प्रकार भगवान शंकर के प्रसन्न होने से वह समस्त अस्त्रों को रोक देने वाला और स्वयं किसी से न रुकने वाला दिव्य अस्त्र मूर्तिमान होकर मेरे पास आ गया।
फिर भगवान जी की आज्ञा होने से मैं वहीं बैठ गया और मेरे देखते देखते वे अंतर्धान हो गई। महाराज, देवदेव श्री महादेव जी की कृपा से वे रात मैंने आनंदपूर्वक वहीं बिताई। दूसरे दिन जब दिन ढलने लगा तो उस हिमालय की तलहटी में दिव्य नवीन और सुगंधित पुष्पों की वर्षा होने लगी। सब और दिव्य वाद्यों की ध्वनि होने लगी तथा देवराज इंद्र की स्तुतियाँ सुनाई देने लगी। थोड़ी देर में श्रेष्ठ घोड़ों से जुते हुए एक अत्यंत सुसज्जित रथ में देवराज इंद्र इंद्राणी सहित वहाँ पधारे। उनके साथ और भी सभी देवता आए थे। इतने ही में मुझे महान ऐश्वर्य संपन्न नरवाहन श्री कुबेर जी दिखाई दिए। फिर मेरी दृष्टि दक्षिण दिशा में विराजमान यम पर और पूर्व दिशा में स्थित इंद्र तथा पश्चिम में विराजमान महाराज वरुण पर पड़ी। राजन, उन सबने मुझे धैर्य बंधाकर कहा, सव्य सचिन, देखो, हम सब लोकपाल यहाँ उपस्थित हैं। तुम्हें देवताओं का कार्य सिद्ध करने के लिए ही महादेव जी के दर्शन हुए थे। तुम हम सबसे अस्त्र ग्रहण करो। राजन, तब मैंने सावधान होकर उन देव श्रेष्ठों को प्रणाम किया और विधि पूर्वक उन सब के महान अस्त्र ग्रहण किए। जब मैं अस्त्र ले चुका तो उन्होंने मुझे जाने की आज्ञा दी और वे स्वयं अपने अपने लोगों को चले गए। देवराज इंद्र ने भी अपने तेजों में रथ पर चढ़कर मुझसे कहा, अर्जुन, तुम्हें स्वर्ग में आना होगा। तुमने कई बार तीर्थों में स्नान किया है और बड़ी भारी तपस्या भी की है, इसलिए तुम वहाँ अवश्य आना। मेरी आज्ञा से मातली तुम्हें स्वर्ग में पहुँचा देगा। तब मैंने इंद्र से कहा, भगवान, आप मुझ पर कृपा कीजिए, मैं आपको अस्त्र विद्या सीखने के लिए अपना गुरु बनाना चाहता हूँ। इंद्र ने कहा, भारत, तुम मेरे लोक में रहकर वायु, अग्नि, वसु, वरुण और मरुदगण सभी से अस्त्रों की शिक्षा प्राप्त करना। इसी प्रकार साध्यगण, ब्रह्मा, गंधर्व, सर्प, राक्षस, विष्णु और नैऋति के तथा स्वयं मेरे अस्त्रों का भी ज्ञान प्राप्त करना। मुझसे ऐसा कहकर इंद्र वहीं अंतर्धान हो गए। अर्जुन ने कहा, राजन, फिर दिव्य घोड़ों से जिते हुए इंद्र के दिव्य और माया में रथ को लेकर मातली मेरे पास आया और मुझसे बोला, देवराज इंद्र आपसे मिलना चाहते हैं।
ये सुनकर मैंने पर्वतराज हिमालय की प्रदक्षिणा की और उनकी आज्ञा लेकर उस श्रेष्ठ रथ में सवार हुआ। तब अश्व विद्या में निष्णात मातली ने उन मन और वायु के समान वेगवान घोड़ों को हाका। जब मातली ने देखा कि रथ के हिलने पर भी मैं स्थिर रहता हूं, तो उसने बड़े आश्चर्य में पड़कर कहा, आज मुझे यह बड़ी विचित्र बात दिखाई दे रही है। रथ के घोड़े चलने पर मैंने देवराज को भी हिलते हुए देखा है, किंतु तुम बिल्कुल स्थिर दिखाई देते हो। तुम्हारी ये बात तो मुझे इंद्र से भी बढ़कर जान पड़ती है। ऐसा कहते कहते मातली रथ को आकाश में ऊंचा ले गया और मुझे देवताओं के भवन तथा विमान दिखाने लगा। कुछ छोर आगे बढ़ने पर उसने मुझे देवताओं के नंदन आदि वन और उपवन दिखाए। उससे आगे इंद्र की अमरावतीपुरी दिखाई दी। उसमें सूर्य का ताप नहीं होता और न शीत उष्ण या श्रम ही होता है। वहां वृद्धावस्था का भी कष्ट नहीं है और ना कहीं शोक, दीनता या दुर्बलता ही दिखाई देती है। वहां के बहुत से निवासी विमानों में बैठकर आकाश में विचर रहे थे। इस प्रकार देखता देखता जब मैं और आगे बढ़ा तो मुझे वसु, रुद्र, साध्य, पवन, आदित्य और अश्विनी कुमारों के दर्शन हुए। मैंने उन सभी की पूजा की और उन्होंने मुझे आशीर्वाद दिया कि तुम्हें बल, वीर्य, यश, तेज, अस्त्र और युद्ध में विजय प्राप्त हो। इसके पश्चात मैंने देवता और गंधर्वों से पूजित अमरावतीपुरी में प्रवेश किया और देवराज इंद्र के पास पहुंचकर उन्हें हाथ जोड़कर प्रणाम किया। तब दानियों में श्रेष्ठ इंद्र ने बैठने के लिए मुझे अपना आधा सिंहासन दिया। वहां मैं अस्त्र विद्या प्राप्त करता हुआ परम प्रवीण देवता और गंधर्वों के साथ रहने लगा। रहते रहते विश्वासु के पुत्र चित्रसेन से मेरी मित्रता हो गई। उसने मुझे संपूर्ण गंधर्व शस्त्र की शिक्षा दी। वहां इंद्र भवन में रहकर मैंने तरह तरह के गान और वाद्य सुने तथा अप्सराओं को नृत्य करते देखा। किंतु इन सब बातों को असार समझकर मैंने अस्त्र विद्या में ही विशेष मनोनिवेश किया। मेरी ऐसी प्रवृत्ति देखकर देवराज भी मुझ पर प्रसन्न रहे और स्वर्ग में रहते हुए मेरा समय आनंद से बीतने लगा। मुझ में सभी का बहुत विश्वास था और अस्त्र विद्या में भी मैं काफी निपुण हो गया था। एक दिन इंद्र ने मुझसे कहा, वत्स, अब तुम्हें युद्ध में देवता भी परास्त नहीं कर सकते। फिर मृत्यु लोक में रहने वाले बेचारे मनुष्यों की तो बात ही क्या है। तुम युद्ध में अतुलित, अजय और अनुपम होगे।
अस्त्र युद्ध में तुम्हारा सामना कर सके ऐसा कोई वीर नहीं होगा। तुम सदा सावधान रहते हो, व्यवहार कुशल हो, सत्यवादी हो, जितेंद्रिय हो, ब्राह्मण सेवी हो, शूरवीर हो। तुमने पंद्रह अस्त्र प्राप्त किए हैं और तुम उनका प्रयोग उपसंहार, आवृत्ति, प्रायश्चित और प्रतिघात, इन पाँच विधियों को भी अच्छी तरह जानते हो। अतः शत्रु दमन, अब गुरु दक्षिणा देने का समय आ गया है। निवात कवच नाम के दानव मेरे शत्रु हैं। वे समुद्र के भीतर दुर्गम स्थानों में रहते हैं। वे तीन करोड़ बताए जाते हैं। उन सभी के रूप, बल और प्रभाव समान ही हैं। तुम उन्हें मार डालो, बस तुम्हारी गुरु दक्षिणा पूरी हो जाएगी। ऐसा कहकर इंद्र ने मुझे अपना अत्यंत प्रभावपूर्ण दिव्य रथ दिया। उसने मातृ चलाता था और मेरे सिर पर यह अत्यंत प्रकाश में मुकुट पहनाया। एक अभेद्य और सुंदर कवच पहनाकर मेरे गांडीव धनुष पर एक अटूट प्रत्यंचा चढ़ा दी। इस प्रकार जब मुझे सब प्रकार की युद्ध सामग्री से सज्जित किया कर दिया तो मैं उस रथ पर चढ़कर दैत्यों के साथ युद्ध करने के लिए चल दिया। तब उस रथ को घड़घड़ाहट सुनकर मुझे देवराज समझ सब देवता चुकन्ने होकर मेरे पास आए। फिर वहाँ मुझे देखकर उन्हें पूछा, अर्जुन तुम क्या करने की तैयारी में हो? तब मैंने उन्हें सब बात बताकर कहा, मैं निवात कवच का वध करने के लिए जा रहा हूँ, अतः आप मुझे ऐसा आशीर्वाद दीजिए जिससे मेरा मंगल हो। तब उन्होंने प्रसन्न होकर मुझसे कहा, इस रथ में बैठकर इंद्र ने शंबर, नमोची, बल, वृत्र और नरक आदि हजारों दैत्यों को जीता है। अतः कुंती नंदन, इसके द्वारा तुम भी निवात कवचों को युद्ध में परास्त करोगे। अर्जुन ने कहा, राजन, मार्ग में जाते हुए भी जगह जगह पर महर्षिगण मेरी स्तुति करते थे। अंत में मैंने अथाह और भयावह समुद्र के पास पहुंचकर देखा कि उसमें फैन से मिली हुई पहाड़ों की समस्त ऊँची ऊँची लहरें उठ रही हैं। वे कभी इधर उधर फैल जाती थी, कभी आपस में टकरा जाती थी। सब वो रत्नों से भरी हुई हजारों नावें चल रही थी तथा बड़े बड़े मत्स्य, कछुए, तिमी, तिमंगल और मकर जल में डूबे हुए पहाड़ से जान पड़ते थे। इस प्रकार उस अत्यंत वेगशाली महासागर को देखकर उनके पास ही मैंने दानवों से भरा हुआ उनका नगर देखा। वहाँ पहुंचकर मातली ने अपना रथ उस नगर की ओर दौड़ाया। रथ की गड़गड़ाहट से दानवों के हृदय दहल गए। इसी समय मैंने भी बड़े आनंद से धीरे धीरे अपना देवदत्त नामक शंख बजाया। उस शब्द ने आकाश से टकराकर प्रतिध्वनि पैदा कर दी। उसे सुनकर बहुत से बड़े बड़े जीव भी भयभीत होकर इधर उधर छिप गए। फिर अनेकों प्रकार के अस्त्र शस्त्रों से सज्जित शस्त्रों निवात कवच दैत्य नगर से बाहर आए। उन्हें हजारों प्रकार के भीषण स्वर और आकार वाले बाजे बजाने शुरू कर दिए। इस प्रकार निवात कवचों के साथ मेरा भीषण संग्राम छिड़ गया। उसे देखने के लिए वहां अनेकों देव ऋषि, दानव ऋषि, ब्रह्म ऋषि, सिद्ध लोग आ गए और मेरे ही विजय की अभिलाषा से मधुर वाणी द्वारा मेरी स्तुति करने लगे। दानों ने मेरे ऊपर गदा, शक्ति, शूलों का अनवरत वर्षा आरंभ कर दी और वे तड़ातड़ मेरे रथ के ऊपर गिरने लगे। तब मैंने बहुतों को तो प्रत्योक के दस दस बाण मारकर धाराशायी कर दिया। इस प्रकार अनेकों छोटे छोटे शस्त्रों से भी मैंने शस्त्रों सुरों को काट डाला। इधर घोड़ों की मार और रथ के प्रहार से भी अनेकों राक्षस कुचल गए और कितने ही मैदान छोड़ के भाग गए। कुछ निवात कवच स्पर्धा से बाणों की वर्षा करके मेरी गति को रोकने लगी। तब मैंने ब्रह्मास्त्र से अभिमंत्रित करके हजारों छोटे छोटे बाण छोड़कर उनका सफाया कर दिया। उस समय उन दैत्यों के छिन्न भिन्न शरीरों से उसी प्रकार रक्त का प्रवाह चलने लगा जैसे वर्षा ऋतु में पर्वतों की चोटियों से जल की धाराएं बहने लगती हैं। राजन, फिर सब और पर्वत के समान बड़ी बड़ी चट्टानों की वर्षा आरंभ हुई। उसने तो मुझे बहुत ही खिन्न कर दिया। तब मैंने इंद्रस्त्र के द्वारा अनेकों वज्र के से वेग वाले बाण छोड़कर उन्हें चूर चूर कर दिया। इस प्रकार पत्थरों की वर्षा बंद हुई तो छोटी छोटी मोटी जल की धाराएं गिरने लगी। इंद्र ने मुझे विशोषण नाम का एक दीप्तिशाली दिव्य अस्त्र दिया था। उसे छोड़ने से ये सारा जल सूख गया। इसके पश्चात दानों ने माया द्वारा अग्नि और वायु छोड़े। तब तुरंत ही मैंने जल से अग्नि को शांत कर दिया और शैल अस्त्र द्वारा वायु को रोक दिया। इतने ही में एक एक करके वे सब दानव अदृश्य हो गए और इस अंतर्धानी माया से कोई भी दानव मेरे नेत्रों के सामने नहीं रहा। इस प्रकार अदृश्य रहकर ही वे मेरे ऊपर शस्त्र चलाने लगे तथा मैं भी अदृश्य अस्त्र के द्वारा उनसे युद्ध करने लगा। इस युक्ति से गांडीव धनुष द्वारा छोड़े गए बाण जहां जहां वे दैत्य थे वहीं जाकर उनके सिर काट डालते थे। जब मैं इस प्रकार युद्ध क्षेत्र में उनका संहार करने लगा तो वे अपनी माया को समेटकर नगर में घुस गए। दैत्यों के चले जाने से जब वहां का दृश्य स्पष्ट हो गया तो मुझे सैकड़ों हजारों दानव मरे दिखाई दिए। वहां दैत्यों को इतनी लाशें पड़ी थी कि घोड़ों के लिए एक के बाद दूसरा पैर रखना कठिन था। इसलिए घोड़े पृथ्वी से उठकर आकाश में स्थित हो गए, किंतु निवात कवचों ने अदृश्य रूप से पत्थरों की वर्षा करते हुए आकाश को भी आच्छादित कर दिया। पत्थरों से ढक जाने और घोड़ों की गति रुक जाने के कारण मैं बड़ा तंग आ गया। तब मातली ने मुझे डरा हुआ देखकर कहा, अर्जुन, अर्जुन, डरो मत, वज्र अस्त्र का प्रयोग करो। राजन, मातली का ये वचन सुनकर मेरे, मैंने देवराज का प्रिय अस्त्र वज्र छोड़ा और एक अविचल स्थान पर बैठकर गांडीव को अभिमंत्रित कर मैंने लोहे के बने हुए वज्र के समान पहने बाण छोड़े। उन वज्र तुल्य बाणों के वेग से आहत होकर वे पर्वत के समान विशाल काय दैत्य एक दूसरे से लिपट लिपट कर पृथ्वी पर लुढ़कने लगे। सबसे बढ़कर आश्चर्य की बात तो ये हुई कि इतना संग्राम होने पर भी रथ, मातली या घोड़ों को किसी भी प्रकार की क्षति नहीं पहुंची। फिर मातली ने हंसकर मुझसे कहा, अर्जुन, तुम में जैसा प्रक्रम देखा जाता है वैसा तो देवताओं में भी नहीं है। इस प्रकार जब निवात कवचों का अंत हो गया तो नगर में उनकी स्त्रियां रोने पीटने लगी। उस समय ऐसा जान पड़ता था मानो शरद ऋतु में सारसों का शब्द हो रहा हो। फिर मैं मातली के साथ उस नगर में गया। मेरे रथ का घोष सुनकर दैत्यों की स्त्रियां बहुत डरी और उसे देखकर वे झुंड की झुंड भागने लगी। वह नगर अमरावती से भी बढ़ चढ़कर था। ऐसा अद्भुत नगर देखकर मैंने मातली से पूछा, ऐसे सुंदर नगर में देवता लोग क्यों नहीं रहते? मुझे तो ये इंद्रपुरी से भी बढ़कर जान पड़ता है। मातली ने कहा, पहले ये नगर हमारे देवराज इंद्र का ही था, किंतु फिर निवात कवचों ने देवताओं को यहां से भगा दिया। कहते हैं कि पूर्व काल में महान तपस्या करके दानवों ने भगवान ब्रह्मा को प्रसन्न किया और उनसे अपने रहने के लिए स्थान और युद्ध में देवताओं से अभय मांगा। तब इंद्र ने ब्रह्मा जी से यह प्रार्थना की कि भगवान हमारे हित के लिए आप ही इनका संहार कीजिए। तब ब्रह्मा जी ने कहा, इंद्र, इस विषय में विधाता का विधान ऐसा ही है कि दूसरे शीर द्वारा तुम ही इसका नाश करोगे। इसी से इनका वध करने के लिए इंद्र ने तुम्हें अपने अस्त्र दिए हैं। तुमने जिन असुरों का संहार किया है उन्हें देवता नहीं मार सकते थे। इस प्रकार उन दानों का नाश करके उस नगर में शांति स्थापित कर मैं मातली के साथ फिर देवलोक में चला आया। अर्जुन कहते हैं, लौटते समय मार्ग में मुझे एक दूसरा दिव्य नगर दिखाई दिया। वह बहुत ही विस्तृत और अग्नि एवं सूर्य के समान कांति वाला था। उसे इच्छा अनुसार चाहे जहां ले जाया जा सकता था। उसमें भी दैत्य लोग नहीं निवास करते थे। उस विचित्र नगर को देखकर मैंने मातली से पूछा, ये अद्भुत स्थान क्या है? मातली ने कहा, पुलोम और कालिका नाम की दो दानवियां थी। उन्होंने सहस्त्र दिव्य वर्ष तक बड़ी कठोर तपस्या की। तप के अंत में जब ब्रह्मा जी ने प्रसन्न होकर उनसे वर मांगने को कहा तो उन्होंने ये वर मांगा कि हमारे पुत्रों को थोड़ा सा भी कष्ट नहीं हो।
देवता, राक्षस या नाग कोई भी उन्हें मार नहीं सके। तथा उनके रहने के लिए एक अत्यंत रमणीय प्रकाशपूर्ण आकाशचारी नगर हो, तब ब्रह्मा जी ने कालिका के पुत्रों के लिए इस सब प्रकार के रत्नों से सज्जित देवताओं के लिए भी अजय सब प्रकार के अभीष्ट भोगों से पूर्ण तथा रोग शोक से रहित वह नगर तैयार किया। इसे महर्षि, यक्ष, गंधर्व, नाग, असुर या राक्षस कोई भी नहीं जीत सकते थे। ये नगर आकाश में भी उड़ता रहता है। इसमें कालिका और पुलोमा के पुत्र ही रहते हैं। ये लोग सब प्रकार के उद्वेग और चिंता से दूर रहकर बड़े आनंद से इसमें निवास करते हैं। कोई भी देवता इन्हें जीत नहीं सकता। ब्रह्मा ने इनकी मृत्यु मनुष्य के हाथ ही रखी है। अतः तुम वज्र द्वारा इन दुर्जय और महाबली दैत्यों का भी अंत कर दो। तब मैंने प्रसन्न होकर मातृ से कहा, अच्छा तुम अभी मुझे इस नगर में ले चलो। जो दुष्ट देवराज इंद्र से द्रोह करते हैं उन्हें मैं अभी तहस नहस कर डालूंगा। मातली तुरंत ही मुझे उस स्वर्ण में नगर के पास ले गया। मुझे देखकर वे दैत्य कवच धारण करके रथों में सवार होकर बड़े वेग से मेरे ऊपर टूट पड़े और अत्यंत क्रोध में भरकर मेरे ऊपर नालिक, नाराच, भाले, शक्ति, रिष्टि और तोमरों से वार करने लगे। तब मैंने अपनी अस्त्र विद्या के बल से भीषण बाण वर्षा करके उनकी शस्त्र वृष्टि को रोक दिया और उन सबको मोहित कर दिया, जिससे वे आपस में ही एक दूसरे पर प्रहार करने लगे। उनकी इस मुग्ध अवस्था में ही मैंने अनेकों चमचमाते हुए बाण छोड़कर सैकड़ों के सिर काट डाले। जब उनका इस प्रकार नाश होने लगा तो वो फिर अपने नगर में ही घुस गए और माया द्वारा उस पुरी के सहित आकाश में उड़ गए। तब दिव्य अस्त्रों द्वारा छोड़े हुए सर समूह से मैंने दैत्यों के सहित उस नगर को घेर दिया। मेरे छोड़े हुए लोहे के बाण सीधे पार निकल जाने वाले थे। उनसे टूट फूट कर वह दैत्यों का नगर पृथ्वी पर गिर गया। फिर तो मुझसे युद्ध करने के लिए उनमें से साठ हजार रथी क्रोधित होकर मेरे ऊपर चढ़ आए और मुझे चारों ओर से घेर लिया। किंतु मैं मैंने पहने पहने बाण छोड़कर उन सभी को नष्ट कर दिया। थोड़ी देर में समुद्र की लहरों के समान एक दूसरा दल चढ़ आया। तब मैंने यह सोचकर कि मानवीय युद्ध से इनका विजय पाना कठिन है, धीरे धीरे दिव्य अस्त्रों का प्रयोग आरंभ किया। किंतु वह दैत्य रथी बड़े ही विचित्र योद्धा थे। वे मेरे दिव्य अस्त्रों को ही काटने लगे। तब मैंने देवाधिदेव श्री महादेव जी की ही शरण ली और सब प्राणियों का कल्याण हो ऐसा कहकर उनका सुप्रसिद्ध पाशुपतास्त्र गांडीव धनुष पर चढ़ाया। फिर भगवान त्रिनयन को मन ही मन प्रणाम करके उन दैत्यों का नाश करने के लिए उसे छोड़ दिया। उनकी प्रचंड मार से दैत्य बात की बात इन में नष्ट हो गए। राजन, इस प्रकार एक मुहूर्त में ही मैंने उन दानवों का अंत कर डाला।
इस प्रकार उन दिव्य आभरण विभूषित दैत्यों को रौद्र अस्त्र के प्रभाव से नष्ट हुआ देखकर मातली को बड़ा ही हर्ष हुआ और उसने अत्यंत प्रसन्न होकर हाथ जोड़कर कहा, ये आकाशचारी नगर देवता दैत्य सभी के लिए अजय था। स्वयं देवराज भी युद्ध द्वारा इसे नहीं जीत सकते थे, किंतु वीर, आपने प्रक्रम और तपोबल से आज तुमने इसे चूर चूर कर दिया। उस आकाशचारी नगर के नष्ट होने और दानवों के मारे जाने पर दैत्यों की स्त्रियाँ भी बाल बिखेरे चीत्कार करती इस नगर के बाहर आ जा पड़ी। वे दुखित होकर कुर्रियों के समान विलाप करने लगी। वह नगर गंधर्व नगर के समान देखते देखे अदृश्य हो गया। इस प्रकार उस युद्ध में विजय पाकर मैं बड़ा प्रसन्न हुआ। फिर सारथी मातली मुझे रणभूमि से तुरंत ही इंद्र के राजभवन में ले गया। वहाँ पहुँचने पर मातली ने हिरण्य नगर के पतन, दानवी मायाओं के नाश, रण दुर्मद निवात कवचों के वध आदि सभी वृत्तांतों को ज्यों का त्यों सुना दिया। वह सब समाचार सुनकर महाराज इंद्र बड़े प्रसन्न हुए और उन्होंने ये मधुर वचन कहे, पार्थ, तुमने संग्राम में देवता और असुरों से भी बढ़कर काम किया है। मेरे शत्रु का संहार करके तुमने अपनी गुरुदक्षिणा भी चुका दी है। आप देवता, दानव, यक्ष, राक्षस, असुर, गंधर्व तथा पक्षी और नाग सभी के लिए तुम युद्ध में अजय हो गए हो। अतः तुम्हारे बाहुबल से जीती हुई वसुंधरा पर कुंती नंदन धर्मराज युधिष्ठिर निष्कंटक राज्य करेंगे। तुम्हें सभी दिव्य अस्त्र प्राप्त हैं, इसलिए भूमंडल में कोई भी योद्धा तुम्हारे पराभव नहीं कर सकेगा। बेटा, जब तुम संग्राम भूमि में खड़े हो गए तो भीष्म, द्रोण, कृप, कर्ण, शकुनी और अन्य सब राजा तुम्हारी सोलहवीं कला के बराबर भी नहीं होंगे। फिर राजा इंद्र ने मुझे शीर की रक्षा करने वाला ये दिव्य अभेद्य कवच और ये सोने की माला प्रदान की। साथ ही उन्होंने ये देवदत्त नामक शंख भी दिया, जिसकी आवाज़ बहुत ऊँची है। और ये दिव्य किरीट तो स्वयं अपने हाथ से मेरे मस्तक पर रखा। इसके बाद उन्होंने ये बहुत ही सुंदर दिव्य वस्त्र और आभूषण भी मुझे प्रदान किए। इस प्रकार इंद्र से सम्मानित होकर मैं वहाँ गंधर्व कुमारों के साथ बड़े आनंदपूर्वक रहा। वहाँ मेरे पाँच वर्ष बीते। एक दिन इंद्र ने मुझसे कहा, अर्जुन, अब तुम्हें यहाँ से जाना चाहिए। तुम्हारे भाई तुम्हें याद कर रहे हैं। इससे मैं वहाँ से चला आया और आज इस गंधमादन पर्वत के शिखर पर भाइयों सहित आपका दर्शन किया है। युधिष्ठिर बोले, धनंजय, ये हमारे लिए बड़े सौभाग्य की बात है कि तुमने देवराज इंद्र को अपनी आराधना से प्रसन्न किया और उनसे दिव्य अस्त्र प्राप्त किए। पार्वती देवी के साथ ही भगवान शंकर का तुम्हें प्रत्यक्ष दर्शन हुआ और तुमने उन्हें अपनी युद्ध कला से संतुष्ट किया। ये तो और भी आनंद की बात है। तुम लोकपालों से भी मिले और कुशल पूर्वक पुनः मेरे पास लौट आए, इससे आज मुझे बड़ा सुख मिला है। अब तो मैं ऐसा समझता हूं कि मैंने ये संपूर्ण पृथ्वी जीत ली और धृतराष्ट्र के पुत्रों को भी अपने अधीन कर लिया। अर्जुन, अब मैं उन दिव्य अस्त्रों को देखना चाहता हूं जिससे तुमने वैसे बलवान निवात को का वध किया है। युधिष्ठिर के ऐसा कहने पर अर्जुन ने देवताओं के दिए हैं उन दिव्य अस्त्रों को दिखाने का विचार किया। पहले तो वे विधि पूर्वक स्नान करके शुद्ध हुए, फिर अपने अंगों में परम कांतिमान दिव्य कवच धारण किया। एक हाथ में गांडीव धनुष, दूसरे में देवदत्त शंख ले लिया। इस प्रकार वीरोचित वेश से शोभित होकर महाबाहु अर्जुन ने उन दिव्य अस्त्रों को क्रमशः दिखाना आरंभ किया। जिस समय उन अस्त्रों का प्रयोग प्रारंभ हुआ, पृथ्वी वृक्षों सहित कांप उठी, नदी और समुद्र में उफान आ गया, पर्वत फटने लगे, वायु की गति रुक गई, सूर्य की कांति फीकी पड़ गई और जलती हुई आग भी बुझ गई। तदंतर समस्त ब्रह्म ऋषि, सिद्ध महर्षि, संपूर्ण प्राणी, देव ऋषि और स्वर्गवासी देवता सब के सब वहां आकर उपस्थित हो गए। लोकपिता में ब्रह्मा और भगवान शंकर भी अपने गणों सहित वहां पर पधारे। फिर सब देवताओं ने नारद जी को अर्जुन के पास भेजा। वे आकर अर्जुन से बोले, अर्जुन, अर्जुन ठहरो, इस समय इन दिव्य अस्त्रों का प्रयोग मत करो। बिना किसी लक्ष्य के इनका प्रयोग नहीं किया जा सकता। यदि कोई शत्रु लक्ष्य हो तो जब तक वह अपने ऊपर प्रहार करके कष्ट ना पहुंचावे तब तक उस पर भी दिव्य अस्त्रों का प्रयोग नहीं करना चाहिए, अन्यथा इनके व्यर्थ प्रयोग करने पर महान अनर्थ हो जाता है। यदि नियम के अनुसार तुम इनकी रक्षा करोगे तो ये शक्तिशाली और तुम्हें सुख देने वाले होंगे, इसमें तनिक भी संदेह नहीं है। यदि तुमने व्यर्थ प्रयोग से इनकी रक्षा नहीं की तो ये त्रिलोकी का नाश कर डालेंगे। अतः आज से फिर कभी ऐसा नहीं करना। युधिष्ठिर, तुम भी इस समय इनको देखने का लोभ छोड़ो। युद्ध में शत्रु का मर्दन करते समय जब अर्जुन इन दिव्य अस्त्रों का प्रयोग करे तब देख लेना। इस प्रकार जब नारद जी ने अर्जुन को दिव्य अस्त्रों का प्रयोग करने से रोक दिया, तब सब देवता और अन्य प्राणी जो जहां से आए थे वहां चले गए और पांडव भी द्रौपदी के साथ उस वन में प्रसन्नतापूर्वक रहने लगे।